सो हे एवरीवन, नमस्कार। आज के वीडियो के लिए आपका होस्ट प्रेम पांडे एक नई वीडियो आपके फेवरेट चैनल educational hikes पर लेकर वापस आ गया है। आज के इस वीडियो में हम कुछ नॉन educational स्ट्रैटेजीज के बारे में बात करेंगे that you can use to boost your marks in your exam. But इसके पहले let me tell you कि इंग्लिश में एक कहावत है, कहते हैं कि भाई by failing to prepare you are preparing to fail. मेरे दादाजी जो कि किसान थे, साथ-साथ में नज़दीकी सरकारी हॉस्पिटल में वो हेल्थ इंस्पेक्टर भी थे, तो उन्होंने मेरे को बचपन में ही कह दिया था कि बेटा अगर तुम प्रिपेयर करने में फेल हो जाते हो तो that means कि तुम प्रिपेयर इसीलिए कर रहे हो ताकि फेल हो जाओ। ठीक है, तो ये एक छोटी सी लाइन जिसका बहुत गहरा मतलब आज की वीडियो में इसलिए बना रहा हूं, जो दिन गए बात गई, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ये चार महीने थे जो आपने वेस्ट कर दिए। आज की इस वीडियो में मैं क्या करने वाला हूं, आपका नॉलेज एक नदी में बहते हुए पानी की तरह है। अब अगर इस पानी में से प्रोडक्टिविटी निकालनी है ना, तो मुझे डैम बनकर आपको गाइड करना पड़ेगा। और आज की इस वीडियो में हम हर वो चीज बात करेंगे जो आपको अगस्त से टिल your board exam तक लगातार कंटिन्यूअसली करना है, if you also wanted to be in top one और two percent of students, right? तो क्या आप तैयार हैं? चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि वीडियो को स्मूथली देखते रहे। चलिए चलते हैं।
मेरा एक डिसीजन है जो मैं अब भी रिग्रेट करता हूँ। मैंने स्टार्टिंग के फर्स्ट मंथ टेंथ का लगभग वेस्ट कर दिया था।
I was not expecting this. I did not think I'm going to top India at all.
मुझे पता था कि है ना काफ़ी लेट हो चुकी, अभी भी शुरू नहीं किया ना तो कुछ भी नहीं हो पाएगा। तो सर मैं खुद से ही सवाल पूछ लेता था कि ये मेरे ऊपर बर्डन है या मेरी चॉइस है।
It is important not to panic and just keep a clear head, uh, before your exam, get a good night's sleep and just believe in yourself.
और सर कंसिस्टेंसी कहीं अ, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था मेरी प्रिपरेशन में।
मैं जो करता था, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। हर एक कोई भी सब्जेक्ट हो, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। स्ट्रगल का सर अ, कोई भी सेकंड ऑप्शन नहीं। ट्वेल्थ में काफ़ी बार लगता था कि दोस्त बहुत मज़े कर रहे हैं, अ, मैं ही पीछे रह जाऊंगा। अ, एक बात समझ में आ गई, वो उड़ रहे हैं, उड़ने दीजिए, हमारा टाइम आएगा, उड़ा देंगे।
तो इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही हमने एक ग्लोबल डिस्ट्रैक्शन रखा है। आपके पेरेंट्स के चिंताओं का एकमात्र कारण आपका स्मार्टफोन, और आपके स्मार्टफोन में इंस्टॉल्ड जितनी भी सोशल मीडिया ऐप्स हैं, they are distracting you. Insider Higher Education नाम का एक आर्टिकल रिलीज हुआ था जुलाई 9 2019 को, इस आर्टिकल में एक सर्वे रिजल्ट दिखाया गया था और इस सर्वे के according nearly half of students are distracted by mobile phones. इस सर्वे के according on average per day एक बच्चा 97 मिनट्स बिता रहा है आज टेक्सटिंग में, चैटिंग करने में। 57 मिनट्स वो स्पेंड कर रहा है इंस्टाग्राम यूज करने में, रील्स देखने में। बचे हुए 30 टू 40 मिनट वो यूज कर रहा है फेसबुक को। आप समझ सकते हो 97 प्लस 57 प्लस 34, इतना समय हम बिता रहे हैं आज मोबाइल फोन में ऑन एवरेज। और आप जिस एज में हो ना, 15 टू 19 ईयर के एज में, इस एज को हम एक टेंटेटिव एज कहते हैं। आप सुंदर चीजें देख के अट्रैक्ट हो जाते हो, चाहे वो लड़की हो, पैसा हो, कुछ भी हो, जो चीज सुंदर लगी इस एज में हम अट्रैक्ट हो जाते हैं। के साथ साथ अगर आप फूफू करने वाले बच्चे हो, लड़कियां तो ऐसा नहीं करती हैं, अगर आप नाइन टेंथ में सिगरेट स्मोकिंग स्टार्ट कर दियो, whichever I see in my city, in my school, बच्चे ऐसा करते हैं, राइट? तो this is also the reason कि आपका माइंड डिस्ट्रैक्ट हो रहा है। फायदा क्या होगा डिस्ट्रैक्शन हटाने से? आपका एक लाइन में सुनना, आपका अटेंशन स्पैन बहुत बढ़ जाएगा। आप भी ये फील करते हो कि जब भी पढ़ने बैठते होगे ना, दिमाग कहीं और लगा रहता है, कहीं फोन पे, कहीं खेलने में, कहीं दोस्त में, कहीं गर्लफ्रेंड में लगा रहता है ना। तो डिस्ट्रैक्शन को हटाओ और अपने अटेंशन स्पैन को बढ़ाओ। जनरली जब हम पढ़ने बैठते हैं तो ऑब्वियसली 10-15 मिनट बाद ही हमें समझ आना स्टार्ट होता है। ये इंडिकेशन है कि आप मोबाइल चला रहे हो सोफे पे बैठकर और आप तुरंत गए स्टडी टेबल पर पढ़ने लगे तो तुरंत वो फायदा नहीं देगा, आफ्टर 10 टू 15 मिनट्स। तो किसी भी दो काम को स्विच करने के लिए काफी समय चाहिए होता है, काफी एफर्ट चाहिए होता है, इसलिए डिस्ट्रैक्शंस लाओ ही मत, जो मेन काम है पहले उसे करो। Is it okay? तो इतने सारे डिस्ट्रैक्शंस देखने के बाद अब हम बात करते हैं गोल्स की। How you can achieve your goal. एक सिचुएशन लेते हैं इसके लिए, आपका दोस्त और आप, कौन-कौन है? आपका दोस्त है एक तरफ और एक तरफ कौन हो? आप हो। आपको मैं एक इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर बना के देता हूं, क्योंकि मैं एक इंग्लिश का टीचर हूं, तो मैं इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर आपको बना कर देता हूं। सेम क्वेश्चन पेपर मैं प्रिंट आउट कराकर आपके दोस्त को भी देता हूं, लेकिन दोनों को अलग-अलग सिचुएशन दी जाती है। आपको कहा जाता है कि ये क्वेश्चन पेपर एक घंटे में सॉल्व करके दिखाओ, आपके दोस्त को कहा जाता है कि जब मन करे लेकिन सॉल्व करके दिखा देना, 2 दिन, 4 दिन, हफ्ते भर। तो एक बात बताओ, इस दोनों क्वेश्चन पेपर में से जल्दी किस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व किया जाएगा? ऑब्वियसली जो तुम्हें मिला है, क्योंकि तुम्हें एक घंटे का समय भी मिला है ना कि भाई एक घंटे में हमें करके दिखाना है। आपके दोस्त को तो एक घंटे का समय नहीं मिला है। तो अगर आपके दिमाग में गोल है तो आप ज्यादा प्रोडक्टिव फील करोगे, किसी भी चीज को जल्दी करने की कोशिश करोगे। And that is how goal is so important for the preparation of our board exams. करना क्या है? लोग कहते हैं गोल सेट कर लो, गोल सेट कर लो, एक्चुअल में करना क्या है मेरे भाई? एक पेज ले लो। चलो मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूं, आपके स्क्रीन पर एक पेज आ रहा होगा। पेज में एक तरफ आपको लिखना है शॉर्ट टर्म गोल्स, बीच में आपको लिखना है थ्री मंथ गोल और लास्ट में आपको लिखना है वन ईयर गोल। अब आपको क्या करना है, ऑनेस्टली सोचो और अपने अंतर मन से, अपने अंदर, अपने हार्ट से पूछ के बताओ कि मेरा गोल क्या होना चाहिए शॉर्ट टर्म के लिए। मतलब अगले एक हफ्ते में मेरा क्या गोल होना चाहिए, कुछ भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल अभी मैं चैप्टर नंबर थ्री पढ़ा रहा हूं Class 10th के इंग्लिश में अपने स्कूल में, तो आपका शॉर्ट टर्म गोल होना चाहिए answering all the questions from chapter number three. एक और गोल ले लेते हैं जो शॉर्ट टर्म गोल हो सकता है आपका, लर्न हंड्रेड वर्ड्स। तो आप शॉर्ट टर्म गोल्स जो है उसको आप शॉर्ट टर्म गोल्स वाले कॉलम्स में लिख देना, ताकि आपको पता रहे कि भाई अगले एक हफ्ते में मुझे क्या-क्या कर लेना है। और जब आप इसे पूरा करोगे ना तो आपका कॉन्फिडेंस जो होता है वो सातवें आसमान पे पहुंच जाता है। आते हैं थ्री मंथ गोल की तरफ। तीन महीने में आपका क्या गोल होना चाहिए ये खुद आपको डिसाइड करना है। जस्ट एग्जाम्पल मैं ये ले सकता हूं कि अगले तीन महीने में आपका हाफ ईयरली एग्जाम आने वाला होगा, तो आपका गोल होना चाहिए all the syllabus for half yearly exams should be completed. And दूसरा गोल होना चाहिए रिवीजन शुड बी डन। तो आपको पता है कि अगले तीन महीने में मुझे क्या कर लेना है, मेरे पास गोल अब आ गया, अब आप कर ले जाओगे। और जब आप तीन महीने वाला गोल भी अचीव कर लोगे ना तो आप धीरे-धीरे उस टॉपर की कैटेगरी में आने लगोगे जो जो भी कहता है वो कर लेता है। अब आते हैं वन ईयर गोल की तरफ। वन ईयर गोल कुछ भी हो सकता है। नेक्स्ट ईयर आप इलेवेंथ में जा रहे हो तो आपका वन ईयर गोल हो सकता है कि giving entrance exam for different colleges, different schools. One year goal आपका हो सकता है कि excelling each and every chapter in class 10th। आप Class 10th में हो तो अगले एक साल में आप Class 10th पास कर जाओगे। तो इस एक साल तक आपका गोल होना चाहिए कि Class 10th का एक भी चैप्टर और टॉपिक बचना नहीं चाहिए मेरे दोस्त। तो गोल इज वेरी इंपॉर्टेंट. क्यों इंपॉर्टेंट है वो मैंने सिचुएशन देके आपको बता दिया। अब हमने अपनी लाइफ से डिस्ट्रैक्शन भी हटा लिया, एक गोल भी सेट कर लिया। अब बात आती है एक्चुअल पढ़ाई कैसे करोगे, यही तो मेन मुद्दा है ना। अब पढ़ाई कैसे करनी है इसके लिए मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है। How will you study from NCERT, how will you study from side book, आप इंटरनेट का यूज करके कैसे पढ़ सकते हो, कैसे विद इन टाइम आप अपना पढ़ाई कंप्लीट कर सकते हो। तो अलग-अलग स्ट्रैटेजीज मैंने अलग-अलग वीडियोस में बनाया है, तो ऊपर इंफॉर्मेशन वाली बटन पर क्लिक करके आप उन वीडियोस को देख सकते हो सेपरेटली। तो पढ़ाई करना तो आपको आता है, आप कर लोगे, लेकिन बात आती है जहां रिवीजन की, पढ़ाए गए सिलेबस को दोबारा दोहराने की, यहीं पर हम गलती करते हैं। तो भाई आज थर्ड पॉइंट में हम पढ़ेंगे कि आप कैसे किसी भी गिवन मटेरियल को रिवाइज कर सकते हो बाय यूजिंग 24, 7 एंड 21 रूल। ये क्या है, इसको हम एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। जस्ट से कि एक बच्चा है, ये मेरा स्टूडेंट है और ये पढ़ाई कर रहा है अभी। मैंने कुछ देर पहले इस स्टूडेंट को सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के रूल्स पढ़ाए हैं और मैंने कहा ये वाला जो रूल है ना 24, 7 और 21 वाला, इस रूल से इस बच्चे को सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में रिवाइज करवाने वाला हूं। अब देखो कैसे।
अब अगर इस बच्चे को सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट दो तीन दिन के लिए याद करना है तो ये क्या करेगा, ये 24 घंटे के अंदर मेरे पढ़ाने के बाद खुद से सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के रूल्स एक बार पढ़ेगा ताकि अगले दो तीन दिन के लिए ये टॉपिक इसको याद हो जाए। अब अगर इसको और लंबे समय तक ये टॉपिक याद करना है तो क्या करेगा ये, अगले सात दिन के अंदर 24/7 अगले सात दिन के अंदर इस टॉपिक को वो दोबारा पढ़ेगा और कुछ दिन के लिए और, यानी परमानेंटली अगर आपको ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट याद करना है तो एक बार 24 घंटे के अंदर पढ़ो, एक बार 7 घंटे के अंदर, और दोबारा 21 डेज के अंदर एक बार फिर अगर इस टॉपिक को रिवाइज कर लिया जाता है तो परमानेंटली आपके दिमाग में फिलअप हो जाता है। और जब कभी भी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के क्वेश्चंस आपको करने के लिए आएंगे, you will be easily doing that questions. तो रिवीजन करो तो इस मेथड से करो। And finally let's conclude our video with the final point. हमने डिस्ट्रैक्शंस भी हटा लिए, हमने गोल भी सेट कर लिया और हमने रिवीजन भी कर लिया है। अब क्या बचता है मेरे दोस्त? अब बचता है खुद का टेस्टिंग करना। पढ़ तो लिया है ना, तो खुद का टेस्ट भी तो करना जरूरी है, so that we can be known with our level. हम किस लेवल पर हैं, कितने नंबर पाने के लायक हैं, ये कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा, I personally feel कि इसके लिए आपको मॉक टेस्ट जरूर देना चाहिए। अगर आप नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, तो मॉक टेस्ट यानी हिंदी में इसको हम दिखावटी परीक्षा भी कहते हैं, यानी बोर्ड लाइक क्वेश्चंस होंगे, बोर्ड लाइक इन्वायरमेंट होगा और इसी इन्वायरमेंट में आपको मॉक टेस्ट देना है ताकि बोर्ड में बैठने से पहले आप खुद प्रिपेयर कर सको कि किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं और उस इन्वायरमेंट में मैं क्या इन क्वेश्चंस को विद इन टाइम कर पाता हूं या नहीं कर पाता हूं। तो that is also important कि मॉक टेस्ट आप जरूर दो। अब मॉक टेस्ट आपको कहां मिलेंगे, फ्री में कहां मिलेंगे? क्योंकि स्कूल में टीचर्स तो मॉक टेस्ट देते नहीं है, बहुत कम ऐसे एडवांस्ड स्कूल है जिसमें सब्जेक्ट टीचर्स आपको मॉक टेस्ट देते हैं प्रैक्टिस करने के लिए। तो मॉक टेस्ट कैसे लोगे आप फ्री में? तो मैंने कल रात काफ़ी खंगाला और कुछ वेबसाइट्स भी हमको मिली जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं। सबसे पहली वेबसाइट है सेल्फ स्टडीज डॉट कॉम करके, आप देख सकते हो इसमें अलग-अलग सब्जेक्ट, अलग-अलग क्लास के लिए मॉक टेस्ट दिया है। जैसे मैंने लाइफ प्रोसेस का मॉक टेस्ट ओपन किया है आपके सामने, आप देख सकते हो अलग-अलग क्वेश्चंस हैं, टाइम भी दिया गया है, तो you can practice from here, no log in और साइन अप रिक्वायर्ड, किसी भी तरीके का कोई पैसा देने की जरूरत नहीं है, केवल ये वेबसाइट डालो और मॉक टेस्ट देना स्टार्ट करो। और अगर आपके मोबाइल फोन, आपके कंप्यूटर में ये वेबसाइट नहीं ओपन होती है तो देयर इज अनदर वेबसाइट जो आपके सामने मैं ओपन कर रहा हूं। दिस वन इज कॉल्ड, आपको दोनों वेबसाइट के जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप इस वेबसाइट को भी ओपन करके मॉक टेस्ट दे सकते हो। So this is all from my side. I hope आपको मेरे द्वारा बनाया गया ये वीडियो, ये चार पॉइंट्स पसंद आए होंगे। ऐसे ही वीडियो और साइंस के कुछ कमाल के एक्सपेरिमेंट्स अपने चैनल पर हम लाने वाले हैं। So do subscribe that red button, red button को दबा के सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर देना, शेयर तो तुम लोग कर ही देते हो। तो ख्याल रखिए अपना, bye bye, love you all, जय हिंद।